नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। हम आपको पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा कहे गए कुछ उपाय बताते हैं, जिससे आपके जीवन में आ रही बाधाएं, आ रही रुकावटें और आपके जीवन की हर समस्या का समाधान मिलता है। आज हम शनिवार का एक उपाय बताने जा रहे हैं, जो कि शनिवार के दिन यह उपाय करना है। शनिवार को काले कुत्ते, काली गाय को रोटी खिलाना है। काली चींटी और काली चिड़िया को दाने डालने से जीवन की हर रुकावटें दूर हो जाती हैं। तो आपको काले कुत्ता दिख जाए तो शाम के वक्त आप शनिवार के दिन काले कुत्ते को रोटी ज़रूर खिलाएं। रोटी नहीं तो आप बिस्किट या फिर कुछ भी खाने का सामान उसे दें। इससे आपके जीवन में आ रही शनि के दोष की सारी समस्या हट जाएगी। काली गाय को भी रोटी खिलाना चाहिए, इसलिए आप सुबह की रोटी या शाम की रोटी में से एक रोटी आप गाय को ज़रूर खिलाएं। काली चींटियों को भी दाना डालना चाहिए और चिड़िया को भी दाना डालना चाहिए। तो आप अपने घर के छत पर या बालकनी में कुछ दाने पटक दें। चींटियों के लिए शक्कर या फिर आटे का बोरा आप रख सकते हैं, जहाँ पर चींटियाँ ज़्यादा दिखती हैं वहाँ पर आप ऐसा काम कर सकते हैं। शनिवार के दिन तेल से बने पदार्थ किसी भिखारी या भूखे इंसान को खिलाने चाहिए। इससे शनिदेव आप पर ज़रूर प्रसन्न होंगे। ऐसा करने से शनिदेव की कृपा आप पर बनी रहेगी। एक बड़ा उपाय है जो हम आपको बताने जा रहे हैं। इसके लिए आपको बरगद के पत्ते की ज़रूरत पड़ेगी। शनिवार को शुभ योग यानी शुभ चौघड़िया देखकर शाम के वक्त आपको ये उपाय करना है। शनिवार का दिन हो और चौघड़िया मतलब कि शाम के वक्त आप अपनी लंबाई के बराबर लाल रेशमी सूत यानी सूत का धागा आप ले लें। अपनी लंबाई के अनुसार उसे नाप लें या किसी से नपवा लें। अब आप खड़े हो जाएं, सिर से लेके पैर के अंगूठे तक की पूरी लंबाई नापना है। फिर एक बरगद का पत्ता साफ सुथरा होना चाहिए। आप उस बरगद के पत्ते को डंडी सहित तोड़कर लाएं और उसे अच्छी तरीके से पानी से धो लें। उसके बाद उसे स्वच्छ जल से धोने के बाद पोंछ लें, पूरा सुखा लें। तब पत्ते पर अपनी कामना रूपी नापा हुआ लाल रेशमी सूत जो आपने नापा है उसे लपेट दें। जितनी भी लपेटते बने उतना उसे लपेट दें और एक गठान बांध दें। ऐसा करके पत्ते को बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। इस प्रयोग से आप सभी प्रकार की बाधाएं जो आ रही हैं आपके जीवन में सभी दूर होंगी। आपकी नौकरी लग जाएगी। अगर नौकरी संबंधी बाधा है तो वो भी वो भी हो जाएगा काम।
आपकी कामनाओं की पूर्ति हेतु सबसे महत्वपूर्ण और आसान उपाय है ये। आपके भाग्य को चमकाने वाला ये उपाय है। हमने आपको बताया है, आप ज़रूर आजमाइएगा और आप यह उपाय करके हमारे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे लाभ हुआ है या नहीं हुआ है। हम और भी उपाय आपको बताएंगे। आपकी जो भी समस्या है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, हम आपको उसका उपाय बताएंगे। आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हम ऐसे ही कई उपाय बताते हैं और कई लोगों को इनसे फ़ायदा होता है, इनका जीवन सुधर जाता है। आप भी इन उपायों को अपनाएं और अपने जीवन को सार्थक बनाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन का घंटा होगा उसे भी प्रेस कर दें, ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि हम जब भी कोई उपाय डालेंगे आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तभ्यम।